स्वागत है दोस्तों आपका हमारे channel Dhakad Online Study में। दोस्तों इस वीडियो में हम figure series यानी कि आकृति श्रृंखला के वो 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो पिछले एग्जामों के अंदर पूछे गए हैं। वो भी हम trick के माध्यम से मात्र 10 सेकंड में जो है आपको समझाएंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको प्रश्न आकृति के अंदर तीन जो है आकृतियाँ दे रखी हैं, आपको बताना है कि इसके बाद जो है कौन सी आकृति आएगी। और यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं उत्तर आकृतियों के। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इस तीनों डायग्राम के अंदर आपको कंपेयर करना है। तो यहाँ पर पहले जो आकृति है वो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल है, फिर नेक्स्ट डायग्राम में जो है वो वर्टिकल हो गई, फिर वापस हॉरिजॉन्टल हो गई, हॉरिजॉन्टल यानी आड़ी, फिर उसके बाद खड़ी, वापस आड़ी। तो नेक्स्ट जो है फिगर के अंदर वो वर्टिकल होगी, क्योंकि ये हॉरिजॉन्टल है तो यहाँ पर वर्टिकल आएगी। तो वर्टिकल के अंदर हम देखें तो ए और बी जो आकृतियाँ हैं वो वर्टिकल है, यानी कि ये दोनों ऑप्शन तो हमारे पास कट ही गए हैं। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो एक जो है पैरेलल लाइन यानी समांतर रेखा यहाँ जुड़ गई है दूसरे वाले के अंदर, फिर तीसरे वाले के अंदर बीच में एक लाइन आ गई, तो चौथे वाले के अंदर बीच में लगभग दो लाइनें आएगी। तो इसमें देखें तो इसमें तो तीन लाइन है, तो ये तो गलत ही हो जाएगा, और इसमें जो है दो लाइनें जुड़ रही है, यानी ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट हो जाएगा। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन अगर हम देखें तो इसमें प्रश्न आकृति में आप देखोगे तो दो लाइनें दे रखी हैं, इसके बाद इसमें तीन दे दी, इसमें चार दे दी, तो इसमें पांच जो है लाइनें आएगी, और पांच लाइनों वाला जो आकृति है वो ऑप्शन नंबर बी में है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर एक एक लाइन का जो है इंक्रीमेंट हो रहा है। तीसरे क्वेश्चन की बात करें तो इसमें जो है इस प्रकार से तीन ब्लैक डॉट को हमको देखना है। तीन ब्लैक डॉट जो है यहाँ पर ये सिंगल वाला डॉट अभी इस जगह पर है, और दूसरे वाला जो फिगर है उसके अंदर ये इस जगह पर आ गया। यानी कि अगर हम देखें तो ये घड़ी के विपरीत दिशा में, यानी घड़ी के विपरीत दिशा में, यानी कि जिसको हम बोलते हैं वामावर्त, यानी ये इस प्रकार से पीछे जा रहा है। एक जो सिंगल वाले डॉट को देखोगे आप ब्लैक वाले को, तो ये पीछे जा रहा है एक स्टेप, वापस ये एक स्टेप पीछे चला गया। तो ये ब्लैक वाला जो डॉट है ना इस स्थान पर आ जाएगा। तो इस स्थान पर जो ब्लैक वाला डॉट है वो एक तो आ, किसके अंदर है, इसके अंदर भी है, इसके अंदर भी है, इसके अंदर भी है। इधर तो दो डॉट है तो ये तो हो ही नहीं सकता है। उसके बाद ब्लैक वाले डॉट के पीछे ही दो वापस ब्लैक वाले डॉट हैं, तो इसमें तो ब्लैक वाले डॉट के पीछे दो वाइट डॉट दे रखे हैं, तो ये तो हो ही नहीं सकता है। इसमें ब्लैक वाले डॉट के पीछे एक ब्लैंक डॉट दे रखा है, ये भी नहीं हो सकता वाइट वाला। इसके अंदर जो है ए वाले ऑप्शन में ब्लैक वाले डॉट के पीछे दो ब्लैक वापस दे रखे हैं, क्योंकि तीनों साथ में हैं, तीनों काले बिंदु जो है तीनों साथ में है, तो तीनों साथ में तो ए वाले के अंदर ही हैं। तो ये जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा।
उसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें तो इसमें जो है आपको इस प्रकार से जो है चार आकृतियाँ दे रखी हैं। इसके अंदर एक वर्ग बना रखा है, एक वर्त बना रखा है और एक प्लस का चिन्ह है, यानी कि तीन जो है इसके अंदर डिज़ाइन दे रखी हैं। तो आपको बताना है कि इसमें जो है किस प्रकार से आगे चेंज हो रहा है। तो अगर इसमें अगर हम देखें तो ये प्लस जो है इस जगह पर है और प्लस वापस ये नीचे आ गया, यानी कि ये जो है 90 डिग्री जो है वो आगे चला गया, यानी क्लॉकवाइज घड़ी की दिशा के रेस्पेक्ट में ये जो है आगे बढ़ गया है। उसके बाद वापस 90 डिग्री ये आगे बढ़ गया और वापस ये 90 डिग्री आगे बढ़ गया, यानी एक एक स्टेप ये तीनों जो है आगे बढ़ रहे हैं। तो नेक्स्ट स्टेप में जो होगा इस प्रकार से वर्त होगा, तो ये प्लस का साइन इस साइड आ जाएगा और ये जो सर्कल है गोला वो यहाँ ऊपर आ जाएगा और ये जो चौकोट है ये यहाँ पर आ जाएगा। यानी कि इस प्रकार की अगर आकृति हम देखें तो ये जो हो रही है वो केवल ऑप्शन नंबर सी के अंदर जो है ये हो रहा है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें तो इसके अंदर आपको दे रखा है इस आकृति में जो है एरो बाहर की तरफ जा रहा है और नेक्स्ट जब आकृति में हम जाएंगे तो ये जो है एंटी क्लॉकवाइज यानी घड़ी की विपरीत दिशा में 90 डिग्री जो है रोटेट हो गया है, ऐसे 90 डिग्री रोटेट हो गया है। फिर वापस ये 90 डिग्री रोटेट हो गया, नीचे की तरफ आ गया। अब वापस 90 डिग्री रोटेट होगा तो कुछ इस प्रकार से इस साइड पर चला जाएगा, ये ये जो तीर का एरो है वो इस साइड पर चला जाएगा। तो ऐसी आकृति जो है इसमें है, लेकिन इसमें जो है पीछे वर्ग नहीं है। इस वाले जो बी ऑप्शन है ये इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, पांचवे का ऑप्शन नंबर बी। फिर छठी आकृति जो है इसमें जो है इस प्रकार से दे रखे हैं। हम केवल दो जो ये ब्लैक और वाइट जो डॉट हैं केवल इन्हीं से जो है आंसर फाइंड कर सकते हैं। अगर हम देखेंगे तो ये अभी इस प्रकार से हैं, तो इसमें क्या होगा कि इसको वापस हम घड़ी के विपरीत दिशा में अगर रोटेट करवाते हैं एंटी क्लॉकवाइज तो ये काला डॉट जो है इधर आ गया, मतलब 45 डिग्री हमने इसको रोटेट करवाया है। फिर 45 डिग्री रोटेट करवाएंगे तो ये काला डॉट बिल्कुल नीचे की तरफ आ जाएगा। वापस 45 डिग्री रोटेट करवाएंगे तो ये काला डॉट इससे तिरछा हो जाएगा और वापस हम 45 डिग्री अगर इसको रोटेट करवाते हैं तो ये काला डॉट बिल्कुल इधर बराबर में हो जाएगा। तो ऐसे तो केवल एक ही कंडीशन है, वो आप देख सकते हैं सी के अंदर है, तो ये सी वाला जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, बाकी ये तीनों जो है इसके रॉन्ग हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें तो ये तो बहुत ही ईजी है। इसके अंदर जो है एक ब्लैक डॉट दे रखा है, उसके बाद ये जो ब्लैक डॉट है इस जगह पर आ गया, यानी कि कितने डिब्बे इसने जो है लेफ्ट किए, तो एक डिब्बा जो है इसने लेफ्ट करके आगे आ गया। फिर ये ब्लैक डॉट यहाँ पर चला गया, यानी ये कितने डिब्बे आगे गए, दो डिब्बे जो है इसने लेफ्ट कर दिए, यानी पहले एक डिब्बा छोड़ा इसने, और दूसरी बार में जो है दो डिब्बे छोड़ दिए। फिर तीसरी बार में अगर देखेंगे तो ये यहाँ से एक दो तीन डिब्बे इसने छोड़ दिए हैं और यहाँ पर तीन डिब्बे छोड़ने के बाद यहाँ पर आ गया। तो अब नेक्स्ट स्टेप में जो है चार डिब्बे आपको छोड़ने पड़ेंगे। तो चार कैसे हो जाएंगे, एक दो तीन चार, यानी कि ये इस तरह पीछे आ जाएगा। इसका जो राइट आंसर होगा वो जस्ट इस ये जो डॉट होगा इसके पीछे इसमें आएगा। तो ऐसी आकृति जो है ये डी वाले ऑप्शन में है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि इसको ये क्लॉकवाइज तो रोटेट हो रहा है, लेकिन पहले तो है जो है एक डिब्बे को इसने लेफ्ट किया, फिर दो को, फिर तीन को, फिर ऐसे ये ट्रायंगल बन रहे तो ट्रायंगल को लेफ्ट किया। उसके बाद एट नंबर का जो क्वेश्चन है इसके अंदर आप देखोगे तो इसमें दो जो है त्रिभुज बन रखे हैं और दोनों को आपस में मिला रखा है। तो यहाँ पर एक त्रिभुज की जो समांतर लाइन है वो उसको इसने मिस कर दी यहाँ पर। और फिर सेकंड स्टेप में क्या किया, उसमें इसने जो है त्रिभुज की जो है दूसरे त्रिभुज की जो समांतर जो लाइन थी वो भी इसने जो है मिस कर दी, यानी दोनों त्रिभुज की समांतर लाइनें इसने मिस कर दी। उसके बाद जो है चौथे वाले क्वेश्चन में क्या किया कि एक त्रिभुज की जो समांतर वाली लाइन थी तिरछी वाली, ये इसको इसने हटा दिया है। तो अगले वाले स्टेप में क्या होगा कि दूसरे त्रिभुज की भी जो है समांतर लाइन हटेगी, यानी कि ये जो लाइन है समांतर वाली ये इसको हटा देंगे हम, तो हमारे पास केवल दो बराबर की लाइनें बचेगी। तो ये जो है ये इसका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि हमको जैसे उस त्रिभुज की जो रेखा जो मिट मिस की जा रही है या मिटाई जा रही है उसी के सापेक्ष हमको दूसरे त्रिभुज की रेखा मिटानी है। आपको लगता होगा ये आंसर भी करेक्ट हो सकता है, लेकिन ये करेक्ट नहीं है, क्योंकि इसमें ये साइड पहले मिटेगी, ये साइड मिटेगी, तो इसलिए जो है ये दोनों पैरेलल लाइंस आएगी, यानी समांतर रेखाएं आएगी। नौवें क्वेश्चन की बात करें तो इसके अंदर आप देखोगे तो पहले इस जो आकृति है वो जो है 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज रोटेट हो रही है। पहले 45 डिग्री रोटेट किया, फिर 45 डिग्री रोटेट किया, फिर 45 डिग्री रोटेट करेंगे तो ये आकृति कुछ इस प्रकार से आ जाएगी। उसके बाद अगर हम बीच के डॉट देखें तो इसमें छः हैं, इसमें पाँच है, इसमें छः है, तो फिर वापस पाँच हो जाएंगे, क्योंकि छः पाँच छः पाँच की इसमें जो है सीरीज चल रही है, यानी पाँच डॉट और इस प्रकार से जो है ए ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगला दसवां जो क्वेश्चन है इसमें जो है आपको एक स्टार दे रखा है और उसके जो है पांचों साइड पर जो है एक एक चिन्ह बना रखा है। अगर आप प्लस को देखोगे तो प्लस जो है यहाँ पर है, और फिर अगली आकृति में हमने प्लस को देखा तो ये एक आगे स्टेप बढ़ गया है, और फिर तीसरी वाले आकृति में देखा तो प्लस एक स्टेप और आगे बढ़ गया है, यानी चौथे वाले फिगर में प्लस यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पर प्लस केवल और केवल डी ऑप्शन के अंदर है, यानी कि डी ऑप्शन हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात की जाए तो इसमें जो है हमको जो आकृति दे रखी है इसमें तो वैसे ही पता चल रहा है कि ये जो है एक एक स्टेप आगे बढ़ रहे हैं। जैसे एक क्रॉस पीछे था तो फिर ये आगे आ गया और ये वर्त जो था उस वो इससे आगे चला गया, यानी ये दोनों एक साथ एक बार तो जो है हॉरिजॉन्टल लाइन पर है, एक बार वर्टिकल पर, फिर वापस हॉरिजॉन्टल पर, फिर वापस वर्टिकल लाइन पर होंगे। तो वर्टिकल लाइन पर यहाँ पर इस पर स्थित है और पहले आगे वर्त होगा और पीछे जो है क्रॉस का निशान होगा, यानी कि ए ऑप्शन हमारे पास जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की अगर बात की जाए तो इसमें जो है तीन हमको जो है आयत दे रखे हैं। पहले स्टेप में क्या किया इन्होंने, एक आयत को जो है त्रिभुज बना दिया, यानी कि एक आयत का आधा हिस्सा इन्होंने काट लिया है। फिर दूसरी वाले आकृति में क्या किया इन्होंने, एक आयत को ही जो है इन्होंने मिस कर दिया, एक आयत को घटा दिया, तो एक त्रिभुज और एक आयत बच गया। फिर वो वापस अगले स्टेप में क्या किया इन्होंने, एक त्रिभुज को मिस कर दिया, त्रिभुज को गायब कर दिया, तो केवल एक आयत बच गया। यानी एक बार तो इन्होंने जो है आधा त्रिभुज घटाया, एक बार पूरा जो है आयत घटाया। तो इस प्रकार जो सीक्वेंस चल रही है तो अगले बार में इसमें से आधा त्रिभुज घटाएंगे और आधा त्रिभुज घटाएंगे तो ये आधा त्रिभुज जो है बच जाएगा और आधा त्रिभुज जो है ये केवल इसमें बच रहा है, यानी ए ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक बार आपको जो है त्रिभुज का भाग माइनस करना है और एक बार पूरे आयत को माइनस करना है। इस प्रकार से इसमें दो स्टेप चल रही हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करें तो इसमें जो है यहाँ पर हम नीचे वाले साइन को देख लेते हैं। इसमें चार जो है इस प्रकार के जो है एस एस बना रखे हैं, इसमें तीन है, इसमें दो है, तो नेक्स्ट वाले में एक आएगा और एक जो है हमारे पास एक वाले तीन ऑप्शन है, एक वाले हमारे पास तीन ऑप्शन है, ये दो वाला तो कट ही जाएगा। उसके बाद यहाँ पर एक ब्लैंक डॉट है, इसमें दो डॉट हैं, इसमें तीन डॉट है, तो नेक्स्ट में चार ही आएंगे। तो इसमें तो तीन है, नहीं हो सकता है, इसमें एक नहीं हो सकता है, इसी में है चार, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो अगर आपने अभी तक लाइक और चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करके वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करें तो इसमें हम जो है यहाँ पर पहले वाले आकृति में आप देखेंगे एक एरो लग रहा है केवल, दूसरी वाली में दो एरो हो गए, तीसरी वाले में तीन हो गए, तो चौथी वाले में चार एरो तो होंगे ही होंगे। अगर हम देखें तो चार एरो तो चारों के अंदर आ रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर अगर हम देखें तो जो एरो है ना, एरो इस प्रकार से चल रहे हैं, एक ऐसे, फिर एक ऐसे, फिर एक ऐसे, तो एक ऐसे ही आएगा ऊपर बढ़ता हुआ, यानी ये घड़ी की दिशा में क्लॉकवाइज जो है एरो राउंड कर रहे हैं। तो क्लॉकवाइज एरो इसमें जो है क्लॉकवाइज एरो राउंड कर रहे हैं, इसमें भी जो है क्लॉकवाइज राउंड कर रहे हैं, इसमें भी जो है क्लॉकवाइज राउंड कर रहे, इसमें जो है क्लॉकवाइज राउंड नहीं कर रहे, तो ये सी ऑप्शन तो हमारे पास कट ही जाएगा। उसके बाद यहाँ बीच में जो देखो तो आप इस प्रकार से एक तिरछी लाइन है, फिर दूसरे स्टेप में दो हो गई, तीसरे स्टेप में तीन हो गई, तो चौथे में चार हो जाएगी। तो इसमें सर ऐसा है ही नहीं है। इसमें है जो इसमें क्या है कि तिरछी लाइनें नहीं है, बिल्कुल समांतर लाइनें बना दी, नहीं हो सकता है। इसमें जो है ए वाले ऑप्शन में तिरछी लाइनें हैं, तो ये जो है बिल्कुल हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करें तो इसमें जो है हमारे को इस प्रकार से एक मैसेज का साइन दे रखा है, फिर उसके बाद एक अर्धवर्त जोड़ दिया ऊपर, दूसरी आकृति में अर्धवर्त को जोड़ दिया। अर्धवर्त यानी होता है सेमी सर्कल, आधा सर्कल इसमें जोड़ दिया। फिर दूसरे स्टेप में देखें तो आधा सर्कल इस साइड जोड़ दिया, पहले ऊपर की साइड जुड़ा, फिर उसके बाद हम देखें तो इस साइड जुड़ा, अब नीचे की साइड जुड़ जाएगा। तो नीचे की साइड केवल इसी में जुड़ रहा है, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की बात करें तो इसमें जो है प्रश्न आकृति दे रखी है। इसमें आप देखोगे तो पहले तो आपको ध्यान लगाना है कि इसमें जो लाइंस दे रखी है, हैचिंग लाइंस, वो एकदम ऐसे पैरेलल दे रखी हैं, तीनों के अंदर पैरेलल है। और यहाँ पर देखें तो खड़ी लाइनें आ रही है, तो ये भी ऑप्शन तो हो नहीं सकता है। उसके बाद बाकी तीनों में जो है पैरेलल लाइंस आ रही हैं। तो फिर हम देने हम देखेंगे कि यहाँ पर पैरेलल लाइंस का जो है एक आप देखोगे एक बटावा चार हिस्सा जो है इसमें पैरेलल लाइंस खींच रखी हैं। फिर उसके बाद इसमें जो है एक बटावा दो हिस्सा खींच दिया है, फिर इसमें एक बटावा दो हिस्सा इसमें हो गया, तो इसमें जो है यहाँ पर हमारे पास हो जाएगा दो बटावा तीन हिस्सा हो जाएगा। और यहाँ पर तीन का तीन यानी पूरा भाग हो गया एक, पूरा भाग में हैचिंग लाइंस की खींच दिए। तो इसमें मतलब कि जो पहले जो दे रखा है इतना सा बचेगा इसमें तीसरे वाले में, तो इतना सा तो केवल ए ऑप्शन में बच रहा है। और किस साइड बचेगा, क्योंकि इस हिसाब से तो ये इधर ही बचेगा, पहले जो है लास्ट में यह भाग ही रहेगा, तो ये भाग ही बचेगा, इसमें नीचे बचा रखा तो ये नहीं होगा, ये साइड में नहीं हो सकता। और इसमें खड़ी लाइन है तो ऑलरेडी काट ही दिया हमने, तो ए ऑप्शन जो है इसका हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की बात करें तो इसमें जो है एक क्रॉस दे रखा है और एक जो है माइनस जैसा साइन बना रखा है, यानी इंटू और माइनस समझ सकते हैं। तो अब जैसे कि इसमें हम देखें तो ये जो माइनस है धीरे धीरे जो है आगे बढ़ता जा रहा है और ये जो क्रॉस है ये नीचे आता जा रहा है, जैसे कि यहाँ पर ऊपर है, फिर इसमें थोड़ा नीचे आया, फिर इसमें और थोड़ा नीचे आया, तो अगले स्टेप में तो वो नीचे आ ही जाएगा। लेकिन यहाँ पर देखें तो ये बिल्कुल कोने पर चला गया है, क्योंकि जो इंटू है वो बिल्कुल बीच में ही आ रहा है, वो आगे पीछे नहीं खिसक रहा है, तो ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता है। ये भी जो है आ, कोने में चला गया इंटू, तो ये कोने में तो नहीं जाएगा, ये भी बिल्कुल कोने में दे रखा है, ये बीच में ही होगा इंटू, यानी बीच की स्थिति केवल ए वाले ऑप्शन पर है, और जब ये नीचे आएगा तो माइनस इसके साथ जुड़ जाएगा, तो ये ए वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें तो इसमें जो है एक फ्लावर दे रखा है। पहले इसमें दो पत्तियाँ दे रखी थी, फिर तीन हो गए, फिर चार हो गए, तो नेक्स्ट वाले में पाँच जरूर होगी। पाँच पंक्तियाँ जो है इसमें दो दे रखी, ये नहीं हो सकता है, इसमें चार दे रखी, ये नहीं हो सकता है। अब यहाँ पर जो है ऊपर इसके डिज़ाइन में अगर देखें तो यहाँ पर हमको छः जो है डिब्बे नज़र आ रहे हैं और दूसरी वाले आकृति में तीन डिब्बे नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर छः, यहाँ पर तीन, यहाँ पर वापस छः हो गए, तो नेक्स्ट स्थिति में तीन ही आएंगे। और तीन जो है इसमें तो वैसे छः दे रखे तो ये हो नहीं सकता, तीन केवल इस सी वाले ऑप्शन में आ रहे हैं, तो ये राइट आंसर हो जाएगा। और ये पत्ती है, इस पत्ती को भी देखोगे तो यहाँ पर जो एक्स्ट्रा पत्ती इसने जोड़ी है वो नीचे की तरफ जोड़ रखी है, मतलब सिंगल वाली पत्ती नीचे की तरफ आएगी और इसमें भी सिंगल वाली पत्ती नीचे की तरफ ही है, तो ये ध्यान रखना है। इसमें ऊपर वो ए वाले ऑप्शन में ऊपर की तरफ दे रखी है सिंगल वाली पत्ती, तो ये ऑलरेडी गलत होगा या नीचे की तरफ ही रहेगी, यानी सी बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी के अंदर हम देखेंगे कि इसमें जो है इस प्रकार से जो है एरो बना रखी हैं। अब इसका अगला वाला एरो क्या आएगा, यानी तीन तीन एरो है, तो उसमें इस साइड का एरो हमने इसने नहीं दिया है, तो एक एरो ऊपर जा रहा है, एक नीचे की तरफ जा रहा है और एक वापस इधर जा रहा है। इस प्रकार से जो है ये संरचना है। फिर अगली बार में क्या हुआ कि जो हॉरिजॉन्टल जो था बीच वाला एरो, उसको इन्होंने खड़ा कर दिया, यानी वर्टिकल बना दिया। तो एक स्टेप तो समझ में आ गई। फिर उसके बाद अगले वापस इसको हॉरिजॉन्टल बना दिया। फिर अगले स्टेप में जो है ये हॉरिजॉन्टल बन गया यहाँ पर, और ये जैसे खड़ा वाला है तो इधर साइड में भी खड़ा वाला ही आएगा, क्योंकि अगर बीच में खड़ा है तो दोनों वापस हॉरिजॉन्टल हो जाएंगे साइड वाले, और अगर बीच में जो है हॉरिजॉन्टल है तो अगले जो भी साइड वाले हैं वो यहाँ पर खड़े हो जाएंगे, यानी वर्टिकल हो जाएंगे, तो यहाँ पर वर्टिकल ही आएगा। उसके बाद बीच वाले एरो की यहाँ पर आप देखोगे तो इसमें तीन है, इसमें दो है, इसमें एक है। चलो इससे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, इसमें तो सामान चेंज हो रहा है, बीच वाला हमको चाहिए नहीं। साइड वाले को देखेंगे तो इसमें क्या हुआ कि इसमें दो थे साइड वाले के, इसमें साइड वाले के एक हो गया, तो इसमें साइड वाले का कट जाएगा, बिल्कुल नहीं होगा। ये भी सही है, बिल्कुल नहीं होगा, इसमें तो दे रखा है तो ये तो ऑप्शन हो ही नहीं सकता है, ये भी नहीं हो सकता है। अब जो बी और डी में से होगा तो अब एरो कहाँ लगेगा, ऊपर लगेगा या नीचे लगेगा, बस यही हमको देखना है। बी डी में से कौन सा ऑप्शन राइट होगा। तो हम यहाँ देखेंगे कि इसका एरो अगर ऊपर है पहले आकृति का तो इसके साइड वाले का एरो नीचे की तरफ है, तो इसका अगर एरो नीचे की तरफ है तो उसका एरो ऊपर की तरफ ही होगा, यानी कि डी ऑप्शन हमारे यहाँ बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन जो है इसका राइट आंसर हम देखेंगे तो इसमें जो है ये जो आकृति है बीच वाली, आप देखोगे बीच वाली जो आकृति है वो आगे चली गई, ये बीच वाली आकृति आगे चली गई और इसके पीछे वाले जो आकृति है वो आगे आ गई, मतलब एक एक स्टेप ये आगे बढ़ गए और जो आगे ही आगे वाली आकृति थी वो पीछे ही पीछे चली गई, क्योंकि जो आगे से हट गया वो वापस पीछे लग जाएगा। तो इस प्रकार से इनकी सीक्वेंस चल रही है। तो उसी सीक्वेंस के हिसाब से जो है अगर ये जो है यहाँ से हट जाएगा तो ये जाएगा पीछे की तरफ, तो पीछे की तरफ चला जाएगा ये। तो इसमें तो चारों वैसे ही वही दे रखे हैं, तो इसमें से कौन सा राइट होगा? तो अगर आप देखोगे तो इस आकृति में इस प्रकार से दो डॉट लग रहे हैं और इनको ऐसे जोड़ रखा और बीच में ऐसे राउंड एक वर्त बना रखा और वर्त के अंदर भी एक वर्त बना रखा। तो इसमें तो त्रिभुज बना दिया तो ये तो होगा नहीं, और इसमें जो वर्त बना रखा वो बिल्कुल इसके सेंटर में ही बना दिया तो ये भी नहीं होगा। इसमें जो है वर्त के अंदर वर्त नहीं है, इसमें डी वाले ऑप्शन में वर्त के अंदर वर्त नजर आ रहा, तो डी वाला ऑप्शन ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बाईसवां क्वेश्चन अगर देखें तो इसमें एक एरो है, उसके बाद इसको जो है नब्बे डिग्री इन्होंने रोटेट करवा दिया और उस एरो के साइड पर जो है इन्होंने दो जो है इस प्रकार से और एरो जोड़ दिए हैं। फिर अगले स्टेप में क्या किया इन्होंने तीन जोड़ दिए, तो इसके बाद ये हॉरिजॉन्टल हो जाएगी और इधर तीन और इधर भी जो है तीन जुड़ जाएंगे। तो तीन तीन की जो संरचना है वो आप देखोगे तो ऑप्शन नंबर बी में नज़र आ रही है। तो बी ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ट्वेंटी टू का आंसर हो जाएगा बी वाला। Question number twenty three, twenty three को कैसे करेंगे हम? इसमें अगर आप देखोगे तो ये जो इस घड़ी की जो दोनों सुइयां हैं अगर इनको हम सही से देखें तो ये बिल्कुल तीस डिग्री के कोण पर हैं, लगभग ये तीस डिग्री का कोण बना रही है। अब देख सकते हैं क्योंकि ये जो है दोनों संख्याओं, यहाँ पर संख्या हो जाएगी दस और यहाँ पर संख्या हो जाएगी लगभग हो जाएगी यहाँ पर दो, दो हो जाएगी। तो लगभग तीस डिग्री के समथिंग कोण बना रखा है। और फिर ये जो है आधा स्टेप जो है दोनों सुइयां नीचे की तरफ चली गई, एक एक पॉइंट नीचे की तरफ चली गई, वापस एक एक पॉइंट नीचे की तरफ आ गई, वापस एक एक पॉइंट नीचे की तरफ चली गई। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा कि ये दोनों इनके बीच में आ जाएगी, मतलब पहली वाली जो स्थिति है वो इसके नीचे की साइड पर हो जाएगी, अगले वाले यहाँ पर जो स्थिति होगी वो इस प्रकार से ये जो एक बीच में रह जाएगा और उसके दोनों तरफ हो जाएंगे। तो ऐसी स्थिति तो केवल बी वाले ऑप्शन में नजर आ रही है, तो बी वाला ऑप्शन जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की बात करें तो इसके अंदर जो है इस प्रकार से एक फेस दे रखा है। यहाँ पर देखेंगे हम जो साइड वाले जो चारों जो डिज़ाइन है ना, वो एक ही स्टेप आगे खिसक रही हैं। तो अगर हम देखें तो जैसे यहाँ पर अभी ये जो हेचिंग यानी तिरछी लाइनों वाली जो आकृति है वो यहाँ पर है और 90 डिग्री ये कड़ी की दिशा में रोटेट हो गई तो यहाँ पर चली गई। उसके बाद वापस नेक्स्ट ये 90 डिग्री रोटेट हो गई तो ऊपर चली गई, यानी कि 90 डिग्री रोटेट होगी तो ये साइड में आएगी और साइड वाली आकृतियाँ हमको तीन दे रखी है, यानी ये तो हो नहीं सकती। उसके बाद जैसे ही ये हैचिंग तिरछी लाइन वाली जो आकृति है उसके पीछे तीन डॉट वाली आकृति रहेगी, तो तीन डॉट वाले आकृति तो वैसे तीनों में दे रखी हैं। तो अब हम जो है इस आकृति के अंदर देख लेते हैं। तो अंदर की तरफ हमने देखा तो यहाँ पहली वाले आकृति में एक त्रिभुज बना रखा है और फिर ऊपर एक वर्त, वर्त बना रखा है। दूसरी वाले आकृति में क्या किया इन्होंने, और नीचे की तरफ मुंह के रूप में इन्होंने एक आयत बना दिया। तो ये आयत चला गया आगे, त्रिभुज और उससे आगे खिसक गया और वर्त वापस नीचे आ गया, यानी ये तीनों भी रोटेट हो रहे हैं, क्लॉकवाइज रोटेट हो रहे हैं। उसके बाद ये वर्ग जो आयत है वो आगे चला गया और त्रिभुज आ गया नीचे और ये वर्त वापस चला गया, यानी कि ये अगली वाले आकृति में हम देखेंगे तो ये जो है आयत नीचे आ जाएगा और ये राउंड वर्त इधर चला जाएगा और ये त्रिभुज इसकी जगह आ जाएगा, क्योंकि त्रिभुज मुंह से जो है ऊपर आँख की तरफ चला जाएगा। यानी कि ये सी कंडीशन इसमें तो है नहीं, इन दोनों में बन रही है। अब इन दोनों में से राइट आंसर तो इसकी नाक देखेंगे तो एक बार इस प्रकार से जे है, दूसरी बार इस प्रकार से जे है, फिर तीसरी बार इस प्रकार से है, तो चौथी बार इस प्रकार से, इस प्रकार से जे जो अगर देखोगे आप तो केवल डी वाले ऑप्शन में हमको दे रखा है, तो डी वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 की बात करें तो इसमें जो है इस प्रकार से हमको प्रश्न आकृति दे रखी है। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा, आप देखोगे कि इसमें जो है इस संरचना में हमको एक जो लास्ट ही लास्ट में जो एक हिस्सा है वो नज़र आ रहा है, वो ही इसमें चेंज हो रहा है। ये जो है खड़ा हिस्सा है जिसको हम आयत बोल सकते हैं, ये आयत जो है अभी लास्ट ही लास्ट में दे रखा है, ये आगे चला गया, फिर उसके बाद एक स्टेप और आगे आ गया, फिर अगले आकृति में जो है वो इस प्रकार से और आगे चला जाएगा, यहाँ पर आगे आ जाएगा। तो यहाँ पर आगे केवल ए वाले ऑप्शन में आ रहा है, तो ए वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26 का अगर देखें तो इसमें बहुत इजी है कि इसमें जो ब्लैक वाला जो सिंबल है, ब्लैक वाला डिज़ाइन, वो एक स्टेप आगे बढ़ रहा है। जैसे ये ब्लैक इधर लास्ट में दे रखा तीसरे नंबर पर या दूसरे नंबर पर या पहले नंबर पर, तो वापस तीसरे नंबर पर जाएगा, और ब्लैक वाला तीसरे नंबर पर तो केवल बी ऑप्शन में ही, तो वैसे ही बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा।
बी जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। Question number twenty seven, twenty seven बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इसके अंदर अगर हम देखें ना तो यहाँ पर जो है चार इसके जो साइड बना रखे हैं, चार मतलब राउंड शेप बना रखे हैं। तो इनको अगर नंबर दे दे, इसको हम एक दे दे, इसको दो दे दे, इसको तीन दे दे, इसको चार दे दे, तो जैसे फर्स्ट से हम सेकंड में जाएंगे तो एक वाला जो बाहर की तरफ निकला था ना वो चला गया अंदर की तरफ, और दो तीन वाले जो अंदर की तरफ थे ना वो हो गए बाहर की तरफ, यानी कि एक दो तीन चेंज हो गए। कुल मिला के उनकी जो डायरेक्शन है ना, बाहर था तो अंदर की ओर, अंदर था तो बाहर की ओर, एक दो तीन चेंज हो गए इस पहले वाले आकृति में, एक दो तीन चेंज हो गए। अब उसके हिसाब से आप समझ सकते हो कि जब तीसरी वाले आकृति में इसमें एक दो तीन कम हुए तो इसमें जो है दो तीन चार जो है चेंज हो जाएंगे। देखो आप देखोगे दूसरे नंबर पर हमने इसको एक दिया था, इसको दो, इसको तीन, इसको चार, तो इसमें आप देखोगे तो दूसरे नंबर का जो है बाहर निकला होता था अंदर हो गया, तीसरे नंबर का भी बाहर निकला होता था अंदर हो गया, और चौथे नंबर का अंदर था तो बाहर हो गया। यानी पहली वाले आकृति में एक दो तीन चेंज हो गए, दूसरी वाले में दो तीन चार हो गया, इसमें चार, इसमें जो है हम तीन चार एक चेंज हो जाएगा, तीन चार एक, यानी तीन एक तो ऊपर वाला जो है ना वो ऐसे बाहर की तरफ आ जाएगा, और जो चार वाला है बाहर की तरफ निकला है वो अंदर की तरफ हो जाएगा, और ये जो है एक वाला जो है वो या अंदर की तरफ है तो बाहर की तरफ हो जाएगा। यानी कि अगर हम इसका जो राइट आंसर अगर हम देखें तो वो ए ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि ए ऑप्शन यानी जो यहाँ पर मैंने बताया था बाहर निकला हुआ है वो तो अंदर घुस गया, और इधर जो है कौन कौन से थे तो हमारे पास तीन तीन चार और एक, ये तीनों चेंज हो गए। आप देखोगे तीन चार एक, पहले एक दो तीन चेंज हुई है, फिर दो तीन चार, फिर चार तीन एक, इस प्रकार से हमको चेंज करना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखोगे तो इसमें जो है ये यहाँ पर ब्लैंक डॉट नहीं है, ये इस जगह ब्लैंक डॉट है और एक ही डॉट है, ये अंदर वाला मत मानना। तो इसमें जो है इसको हमने क्या किया, इस ब्लैक डॉट को ये स्टेप एक स्टेप आगे चला गया, यानी दूसरी वाले आकृति में ये यहाँ चला गया, तीसरी वाले आकृति में यहाँ चला गया, चौथी वाले आकृति में यहाँ नीचे आ जाएगा। ये बात तो कंफर्म हो गई कि चौथी वाले आकृति में ये नीचे की तरफ आएगा और इस कोने में आएगा। अब इस कोने में जो है आप देखोगे तो केवल इसी में, इसमें ए वाले में और डी वाले में दे रखा है, तो दोनों में से अब एक आंसर आपको ढूंढना है। तो यहाँ पर जो बीच वाले जो इस वर्ग के अंदर जो वृत्त बना रखा उसके अंदर एक ऐसी लाइन खींच रखी है, उस लाइन को अगर हम देखेंगे तो वो घड़ी की दिशा में 90 डिग्री घूम रही है। जैसे यहाँ पर नीचे थी उसके बाद ये 90 डिग्री घूम गई, वापस इसमें देखेंगे तो 90 डिग्री वापस घूम गई है। 90 डिग्री जो है घड़ी की दिशा में घूम रही है, तो इसके बाद ये आकृति 90 डिग्री घूमेगी, तो इस प्रकार से बनेगी।
तो इस प्रकार की आकृति ऑप्शन नंबर डी में दे रखी है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की बात करें तो इसमें जो है प्लस वाला जो बीच में साइन है उसके अंदर एक तिरछी लाइन खींच दी, फिर दो तिरछी लाइन खींच दी, तो फिर उसके बाद जो है क्या होगा, इसमें ज़्यादा तिरछी लाइन आ जाएगी, दो के बाद तीन आ जाएगी और तीन लाइनें जो है इस डी वाले ऑप्शन में खींच रखी, तो यही इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी और ये लास्ट क्वेश्चन है, तो इसको समझ लेते हैं। इसमें ऊपर दो त्रिभुज दे रखे हैं, दो प्लस के साइन दे रखे हैं और बीच में एक वर्ग दे रखा है। तो इसमें क्या हुआ कि जैसे हमारे पास इसको बीच में जो वर्ग है वो तो बदल गया वर्त में, और ये जो साइड में दो वर्ग बन गए और इधर जो है प्लस का वापस इन्होंने क्या कर दिया, ये चौकोट बना दिए, इस प्रकार के सिंबल बना दिए। और फिर नेक्स्ट वाले आकृति में दोनों प्लस जो है वो नीचे थे तो ऊपर चले गए, दोनों त्रिभुज ऊपर थे तो नीचे आ गए और बीच का बीच में ही रहा। फिर उसके बाद ये वापस ये रोटेट हो गए, मतलब ये जो प्लस प्लस वाले साइन पीछे की तरफ थे वो इसमें आगे की तरफ आ गए। कहने का मतलब एक तीन पाँच, एक तीन पाँच तीनों सेम आकृतियाँ होगी, बस चेंज क्या हुआ, ऊपर का हिस्सा नीचे आ गया, नीचे का हिस्सा ऊपर चला गया। यानी ये दोनों त्रिभुज आप देखोगे ऊपर है, इसमें वापस नीचे आ गए। पांचवी वाले आकृति में ये दोनों त्रिभुज चले जाएंगे ऊपर की तरफ, ये दोनों प्लस के साइन नीचे की तरफ, तीसरी वाले आकृति में दोनों प्लस ऊपर की तरफ, चौथी वाले आकृति में वापस जो है पांचवी वाले में ये वापस नीचे की तरफ हो जाएगा। बीच में वर्ग, बीच में वर्ग, बीच में वर्ग, और ये आकृति देखोगे तो आप ऑप्शन नंबर ए में मिल रही है, यानी कि एक तीन पाँच एक जैसा होगा और दो और दो के साथ चार और फिर छः, ये भी एक जैसे होंगे, बट जैसे इसमें ऊपर नीचे हुआ ना, इसमें लेफ्ट राइट हो गया। क्या हुआ, लेफ्ट राइट। देखो ये जो संरचना है, इधर हम एक बार रब करके बता देते हैं, ये जो हिस्सा है वो इसमें आगे आ गया, इसमें पीछे था, इसमें आगे आ गया, यानी इसमें तो लेफ्ट राइट चल रहा है, उसमें अप डाउन चल रहा है। तो इस प्रकार से जो है ये आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दे। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।